नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आशीष अग्रवाल और आप सभी देख रहे हैं Franchise Batao. दोस्तों, Franchise Batao पर अगले तीन वीडियो एक नई सीरीज की शुरुआत है। ये सीरीज है किराना स्टोर सीरीज कि आप किस तरीके से अपना किराना स्टोर ओपन कर सकते हैं। और जब भी हम किराना स्टोर या ग्रोसरी स्टोर की बात करते हैं तो हमारे जहन में एक नाम आता है, वो है Dmart. तो आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि आप किस तरीके से Dmart से जुड़कर पैसे कमा सकते हैं या फिर Dmart के साथ आप किस तरीके से बिजनेस रिलेशन बना सकते हैं। दोस्तों, ये सक्सेस स्टोरी है मिस्टर राधा कृष्ण दमानी की, who is the second richest person in India and he is the owner of D Marts. D Mart जो कंपनी है, इस कंपनी का नाम है एवेन्यू सुपरमार्ट्स लिमिटेड। और ये कंपनी पिछले 18 सालों में, 2002 में इस कंपनी की शुरुआत हुई थी, पिछले 18 सालों में इस कंपनी ने 72 सिटीज में, 11 स्टेट्स में 200 से ज़्यादा स्टोर ओपन कर लिए हैं। और आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किस तरीके से इस कंपनी के साथ जुड़कर बिजनेस कर सकते हैं, किस तरीके से इस कंपनी के साथ जुड़कर इनकम अर्न कर सकते हैं। Dmart सबसे ज़्यादा जाना माना और सबसे ज़्यादा पॉपुलर नाम है Indian grocery retail. So friends, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Dmart के बारे में कि Dmart क्या है, Dmart का Business Model क्या है, और आने वाले दो वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप कोई किराना स्टोर खोलना चाहते हैं तो किन किन बातों का ध्यान रखें, और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से किराना स्टोर खोल सकते हैं, कौन कौन से पॉपुलर ब्रांड्स हैं जो अपनी फ्रेंचाइजी दे रहे हैं। तो इन तीनों वीडियो की सीरीज को देखने के लिए अगर आपने अभी तक मेरा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और आज ही ये वीडियो अधिक से अधिक अपने दोस्तों को शेयर करें ताकि सब लोगों की हेल्प हो सके। सो फ्रेंड्स, हम Dmart की बात करने के लिए डायरेक्टली अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर चलते हैं और वहां पे आपको मैं बिल्कुल फैक्ट दिखाऊंगा, ऑनलाइन आपको दिखाऊंगा आप किस तरीके से ज्वाइन कर सकते हो और आपको बिल्कुल एक एक करके समझाऊंगा कि आप इस कंपनी से कैसे जुड़ सकते हैं। तो ज्यादा टाइम नहीं लगाते हुए हम डायरेक्टली चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर और वहां पर जानते हैं Dmart के बारे में।
तो फ्रेंड, मैं आपको इनकी इन्फॉर्मेशन दिखा रहा हूँ विकीपीडिया पर। Wikipedia one of the most trusted source, जहाँ पर किसी की भी इन्फॉर्मेशन आपको मिल रही है तो आप ये मान सकते हैं कि ये hundred percent true and correct information है। ये कंपनी जिसका नाम है एवेन्यू सुपरमार्ट्स लिमिटेड, ये जो बिजनेस कर रहे हैं Dmart के नाम पर कर रहे हैं और ये चेन ऑफ हाइपर मार्ट के मार्ट है। 2002 में इसकी शुरुआत हुई थी जैसे मैंने आपको बताया, और 31 दिसंबर 2019 में इसके एक सौ छियानवे स्टोर थे 72 सिटी और 11 स्टेट्स में, जो कि महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, एनसीआर, दिल्ली, तमिलनाडु, कर्नाटका, उत्तर प्रदेश, दमन और पंजाब, इन सब जगह पर इनके स्टोर्स अवेलेबल हैं। दोस्तों, साथ ही साथ ये company already India stock exchange पर भी लिस्टेड है, बीएसई में भी ये लिस्टेड है और एनएसई में भी लिस्टेड है। 2019 में ये इस कंपनी को थर्टी थर्ड रैंक मिला था। जितनी भी ऑल ओवर कंपनीज हैं जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड हैं उनमें इसको थर्टी थर्ड रैंक मिला था। तो आप समझ सकते हैं कि इस कंपनी की कितनी बड़ी कंपनी और इसकी वैल्यू क्या है। इस कंपनी का जो हेडक्वार्टर है वो हेडक्वार्टर है मुंबई में। अब अधिक जानकारी के लिए हम डायरेक्टली इस कंपनी की वेबसाइट पर चलते हैं। दोस्तों, D Mart के बारे में कुछ भी बताने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि राधा कृष्ण दमानी जी अपनी पॉलिसी की वजह से इनके जितने भी स्टोर्स हैं ऑल ओवर इंडिया में, 200 प्लस जितने भी स्टोर हैं वो सारे के सारे प्रॉफिटेबल स्टोर्स हैं। ऐसा जल्दी से नहीं होता है किसी भी फ्रेंचाइजी में या किसी भी बिजनेस में कि आपके more than 100, more than 200 stores operated operational हैं ऑल ओवर इंडिया में और सारे प्रॉफिटेबल हों। दोस्तों, ऐसा कभी भी नहीं होता है कि आपके जितने भी स्टोर्स ओपन हो रहे हैं सारे के सारे प्रॉफिटेबल हों। मैं रेगुलरली फ्रेंचाइजिंग में डील करता हूं और मैं बहुत सारे ऐसी फ्रेंचाइजिंग को जानता हूं जिनके 50, 60, 70 स्टोर हैं, इनके 40 स्टोर तो बहुत अच्छे प्रॉफिट कर रहे होते हैं, लेकिन 10, 12, 15 स्टोर्स बंद हो जाते हैं। जैसे मैकडोनल्ड जैसा ब्रांड भी अगर मैं सोनीपत की बात करूँ तो वहाँ पर बंद कर देना पड़ा, वहाँ पर उन्हें प्रॉफिट नहीं आ पाया। अगर मैं बात करूँ रिलायंस फ्रेश की, तो रिलायंस फ्रेश कई जगह बंद हो गया जस्ट because कि वहाँ से वो प्रॉफिटेबिलिटी नहीं निकाल पाया। इसी तरीके से बहुत सारे एग्जाम्पल मैं ले सकता हूँ जिन्होंने बहुत जल्दबाजी में बहुत ज़्यादा स्टोर खोल लिए, लेकिन उसके बाद वो प्रॉफिट अर्न नहीं कर पाए। D Mart ने ये गलती नहीं करी। D Mart एक एक स्टोर खोलने से पहले ये देखता है कि वहाँ पर की कंडीशंस क्या है, वहाँ पर क्या सूटेबिलिटी है, वहाँ पर क्या फिजिबिलिटी है, वहाँ पर के कॉस्टिंग कैसे निकलेगी, वहाँ पर किस तरीके से प्रॉफिट्स आएंगे। हर चीज़ को जांच परख करने के बाद ही D Mart अपने स्टोर खोलता है। That's why इनके 100% स्टोर प्रॉफिटेबल हैं और इसलिए राधा कृष्ण दमानी जी आज इंडिया के सेकेंड रिचेस्ट पर्सन हैं। दोस्तों, इस कंपनी की वेबसाइट है D mart India dot com. अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए इस कंपनी के बारे में तो आप directly D mart India dot com पर जाकर ले सकते हैं। ये ऑनलाइन में भी काम करती है, ये ऑफलाइन में भी काम करती है। दोस्तों, इस कंपनी के बिजनेस करने के दो मॉडल हैं। एक मॉडल ये है कि इनके जो 200 अबाउट स्टोर्स हैं, आप किसी भी स्टोर पर जाकर आप परचेज कर सकते हैं। और जो दूसरा मॉडल क्या है कि आप इनके पिकअप पॉइंट्स पर जाकर भी आप ऑनलाइन ऑर्डर करिए। डी मार्ट रेडी के नाम से जो मैं आपको ऑनलाइन स्टोर दिखा रहा हूँ इनका, आप यहाँ पर ऑर्डर करिए और ऑर्डर करने के बाद जो भी नियरेस्ट पिकअप पॉइंट है आपका, उस नियरेस्ट पिकअप पॉइंट से आप पिकअप कर सकते हैं। सो, आप लोग किस तरीके से ऑर्डर करते हैं? सबसे पहले आप डी मार्ट डॉट इन या डी मार्ट रेडी ऐप पर ऑर्डर कर सकते हैं। इसकी ऑनलाइन प्ले स्टोर पर भी ऐप अवेलेबल है डी मार्ट रेडी के नाम से, आप वहां पर भी ऑर्डर कर सकते हैं। उसके बाद आप नज़दीकी D mart pickup point search करेंगे और सर्च करने के बाद आप वहां से पिकअप कर लेंगे। ये आपके पैसे भी बचा रहा है और आपका टाइम भी बचा रहा है। एक बार हम कैटेगरी चेक कर लें। आप कैटेगरी देखिए, सारी कैटेगरी अवेलेबल हैं। आपको स्क्रीन पर नज़र आ रही होंगी दाल, pulses, dry fruits, cooking oil, और हर एक कैटेगरी में इसके अंदर भी सब कैटेगरीज, मतलब जो भी आपको ऑर्डर चाहिए सारे ऑर्डर्स आपको मिलेंगे। डेली बेवरेजेस भी मिलेंगे, पैकेज फूड्स भी मिलेंगे, biscuit, snacks, home and kitchen, personal care, skin care, baby and kids, और भी बहुत तरह के सारे ऑर्डर्स आपको ऑनलाइन यहाँ पर मिलेंगे। आपको सिंपली क्या करना है, ग्रोसरी पर जाना है। ग्रोसरी पर जाने के बाद आपको जो भी पल्सेस ऑर्डर करनी, पल्सेस पे गए, आपने जो पल्स ऑर्डर करनी है वो आपने ऑर्डर की और ऑर्डर करने के बाद आपने यहाँ से ऐड टू कार्ट किया और देन आफ्टर आप ईजिली पिकअप पॉइंट से परचेज कर सकते हैं। पहला तो ये है, मैंने आपको इनके दो मॉडल बताए, एक स्टोर और दूसरा पिकअप पॉइंट ऑनलाइन। अब आप किस तरीके से जुड़कर आप इनके साथ पैसे कमा सकते हैं, ये ज़्यादा बड़ा चीज़ है, तो ये मैं आपको बताता हूँ। जब आप इनकी वेबसाइट पर जाएंगे D mart India dot com, तो यहाँ पर आपको देखिएगा एक ऑप्शन आएगा पार्टनर विद अस का। आपको इस पार्टनर विद अस के ऑप्शंस पर क्लिक करना है। आप जैसे ही पार्टनर विद अस के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, वहाँ पर सबसे पहले सप्लायर का ऑप्शन है। तो आप जब सप्लायर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने एक फॉर्म ओपन हो जाएगा। इस फॉर्म को आपको फिलअप करना है कंप्लीट। अब बेसिकली सप्लायर कौन लोग हो सकते हैं? अगर आप किसी भी कैटेगरी में डील करते हैं जो कि D Mart सेल करता है, जैसे कि मैंने अभी आपको सारी कैटेगरीज दिखाई थी, उनमें से किसी भी कैटेगरी में आप डील करते हैं। मैं एक बार दोबारा से आपको सारी कैटेगरीज दिखा देता हूँ। स्टोर की कैटेगरीज जो है इनकी grocery, daily essentials, home and personal care, D Mart का अपना भी ब्रांड है, dairy and frozen, fruit and vegetables, bed and bath, luggage, plastic containers, toys and games, crockery, footwear, home appliances, kids and apparel, ladies garment and apparel for mens. अगर आप इनमें से किसी भी कैटेगरी के मैन्युफैक्चरर हैं या फिर इनमें से किसी भी कैटेगरी के बड़े ट्रेडर हैं तो आप इनके साथ पार्टनर कर सकते हैं एज सप्लायर। आपका जो क्वालिटी ऑफ गुड्स है वो ए क्वालिटी होना चाहिए, आपकी जो प्राइसिंग होनी चाहिए वो कॉम्पिटिटिव होनी चाहिए। अगर आपको लग रहा है कि दोनों चीज़ें आपकी मैच करती हैं, then आपको सिंपली ये फॉर्म फिलअप करना है, जिस फॉर्म पर आपको अपनी कंपनी का organisation name, website, first name, last name, email ID, phone number, आप कौन सी कैटेगरी का गुड्स सप्लाई करना चाहते हो, आपको कौन सी कैटेगरी ऑफर करना चाहते हो, आपके पास पैन कार्ड होना मैंडेटरी है, जीएसटी नंबर होना मैंडेटरी है, आप कब से इस बिजनेस में हो, कौन कौन से एरिया में आप सप्लाई कर सकते हो, आपका एनुअल टर्नओवर क्या है। दोस्तों इस तरीके से कुछ एक आपसे क्वेरीज पूछी गई हैं, ये सारी क्वेरीज आपको फिल करनी है और इन सारी क्वेरीज को फिल करने के बाद आपको सबमिट कर देना है। D Mart आपको खुद कॉन्टैक्ट करेगा और अगर आपकी क्वालिटी उसे पसंद आती है तो आप as a supplier D Mart के साथ जुड़ सकते हो और D Mart के साथ जुड़कर बहुत अच्छी इनकम अर्न कर सकते हो। दूसरा तरीका दोस्तों क्या है? दूसरा तरीका ये है कि लैंडलॉर्ड, अगर आपके पास कोई स्पेस है और आप चाहते हो कि D Mart स्टोर आपकी जगह पर खुल जाए तो आप ऐसा भी कर सकते हो। यहाँ पर एक चीज़ मैं बहुत स्पेसिफिकली बताना चाहूँगा कि D Mart कोई भी फ्रेंचाइजी नहीं देता है। तो अगर आपको कोई भी ये कहता है कि मैं आपको D Mart की फ्रेंचाइजी दिलवा सकता हूँ, और दोस्तों इनकी वेबसाइट पर बिल्कुल साफ-साफ लिखा हुआ है कि D Mart का कोई फ्रेंचाइजी मॉडल नहीं है। और साथ ही साथ मैंने बात भी की थी कंपनी में, वहाँ पर से ये रिप्लाई आया कि जितने भी स्टोर्स हैं सारे स्टोर्स कंपनी के खुद के स्टोर्स हैं, D Mart किसी को भी फ्रेंचाइजी नहीं देता है। तो लेकिन अगर आपके पास स्पेस है और आपको लगता है कि वो प्राइम स्पेस है जहां पर कि ग्रोसरी स्टोर की फ्रेंचाइजी चल सकती है, देन आप वहां पर अप्लाई कर सकते हो D Mart को to open the store at your own place. और दोस्तों उसके बदले कंपनी आपको बहुत अच्छा Rent पे करती है। और अगर आपकी जगह पर D Mart ओपन होता है तो बट ऑब्वियस है कि आपकी जगह की वैल्यू इंक्रीज होगी, आपको बहुत अच्छा Rent मिलेगा और आप उसके आसपास और भी दूसरे बिजनेस ओपन कर कर पैसा कमा सकते हो। जैसे कि अगर आपके पास 10,000 स्क्वायर फीट जगह है तो आप 8,000 स्क्वायर फीट D Mart को दे सकते हो और आसपास आप छोटे-छोटे फूड एंड बेवरेजेस के स्टोर ओपन कर सकते हो, खाने पीने के स्टोर ओपन कर सकते हो, रेडी टू ईट फूड के स्टोर्स ओपन कर सकते हो, जिससे कि आपको ग्राहक तो मिल जाएंगे D Mart के और सेल्स होगी आपकी। इस तरीके से you can utilise the space. एक आपको कंफर्म Rent आ रहा होगा D Mart से, आपकी जगह की वैल्यू बढ़ चुकी है और साथ ही साथ आपको इनकम भी आ रहा है। तो आपको अप्लाई कैसे करना है D Mart का? अप्लाई करने के लिए अगेन आपको अपना first name, last name, email ID, mobile number, कौन सी सिटी है, कौन सा लोकेशन है, नियरेस्ट लैंडमार्क क्या है, एड्रेस क्या है, पिन कोड क्या है, यहाँ पर आप डेवलपर हैं, कंसल्टेंट हैं, इंडिविजुअल हैं, आपका लेआउट एड्रेस क्या है, लोकेशन एग्जैक्टली आपको भर के भेजनी है। इसके अलावा आपको अपनी प्रॉपर्टी की फ़ोटोज़ क्लिक करके वो फ़ोटोज़ यहाँ पर डालनी है, आपको पूरा डायमेंशन डालना है, प्रॉपर्टी कितने बाय कितने की है, कहाँ पर है, रोड जो फ्रंट में रोड है वो कितना चौड़ा है, साइड रोड कितने चौड़े हैं, सर्विस रोड है कि नहीं है, मतलब प्रॉपर्टी से जुड़ी हुई सारी इन्फॉर्मेशन आपको देनी है। उसके बाद आपको सबमिट कर देना है और अगर आप इतना करेंगे कंपनी आपको खुद ही कॉल करेगी। D Mart की जो बिजनेस पॉलिसी रही है वो बिजनेस पॉलिसी यही रही है कि slow and steady win the race. इन्हों ये चाहते तो पिछले 18 सालों में चाहते तो ये 2000 स्टोर भी ओपन कर सकते थे, लेकिन इन्होंने सिर्फ 200 स्टोर ओपन किए और 200 के 200 स्टोर इनके जो हैं प्रॉफिटेबल स्टोर हैं, हाई प्रॉफिट अर्न कर रहे हैं। आज के दिन जो इनके ऑनर हैं, he is the second richest person in India. आज के दिन D Mart स्टॉक एक्सचेंज पर लिस्टेड है और अमंग्स द टॉप 50 कंपनीज है। और इसी तरीके से दोस्तों आज ये इंडिया की नंबर 1 कंपनी बनी हुई है in the sector of grocery store. और अगर आप भी चाहते हैं कि मैं ग्रोसरी स्टोर ओपन करके बहुत अच्छी इनकम अर्न करूं तो आप मेरा अगला वीडियो जरूर देखिएगा, जहां पर मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप ग्रोसरी स्टोर ओपन करना चाहते हैं तो ग्रोसरी स्टोर ओपन करने से पहले किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। इस वीडियो को बनाने से पहले मैं बहुत लोगों से बात कर रहा हूँ, बहुत सारे एंटरप्रेन्योर से बात कर रहा हूँ और उनके बाद जो भी इन्फॉर्मेशन आएंगी वो आपको क्रक्स इन्फॉर्मेशन दूंगा। और आज भी जो इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दी है वो 100% ट्रू एंड वैलिड इन्फॉर्मेशन दी है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों साथ ही साथ आप कमेंट करें कि D Mart के अलावा आप और कौन-कौन सी कंपनीज को जानते हैं जो कि ग्रोसरी स्टोर में अच्छा काम कर रही हैं। Thank you friends, I am Ashish Agarwal and you all are watching franchise Batao.